गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम एक नए वीडियो के साथ आपके सामने प्रस्तुत हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे पुष्यमित्र शुंग कौन था एवं उसका शासन व साम्राज्य व्यवस्था कैसी थी। तो देखिएगा फ्रेंड्स, पुष्यमित्र शुंग अर्थात मौर्य साम्राज्य का अंत, जो मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक था बृहद्रथ, उसकी हत्या उसका सेनापति करता है पुष्यमित्र और फिर शुंग वंश की स्थापना करता है। तो इस प्रकार से मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद शुंग वंश आता है और हम उसी पुष्यमित्र शुंग जो सबसे शक्तिशाली शासक था शुंग वंश का, उसकी साम्राज्य व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं पुष्यमित्र शुंग कौन था एवं उसका शासन व साम्राज्य व्यवस्था। पुष्यमित्र शुंग कौन था? पुष्यमित्र शुंग एक सौ चौरासी से एक सौ अट्ठानवे बीसी ने शुंग वंश की स्थापना की थी। तो पुष्यमित्र शुंग है, उसने एक सौ चौरासी में एक सौ चौरासी बीसी में जो शुंग वंश है उसकी स्थापना की थी और इसका शासनकाल एक सौ चौरासी से एक सौ अड़तालीस बीसी रहा था। ठीक है, पुष्यमित्र शुंग मौर्य साम्राज्य का सेनापति था। इसने अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में हत्या करके उत्तर भारत में शुंग वंश की स्थापना की। पुष्यमित्र शुंग एक ब्राह्मण था। उसके बाद पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया और उत्तर भारत का अधिकतर हिस्सा अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया था। पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र शुंग ने 36 वर्षों तक शासन किया था। पुष्यमित्र ने सेनानी की उपाधि धारण की थी। ठीक है, पुष्यमित्र शुंग की उत्पत्ति से संबंधित महत्वपूर्ण सिद्धांत देखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं इन सिद्धांतों के बारे में। तो दिव्यावदान नामक बौद्ध ग्रंथ के अनुसार पुष्यमित्र मौर्य वंश से संबंधित था, ये मान्यता प्राप्त मत नहीं है। मालविकाग्निमित्रम जो कालिदास द्वारा रचित है के अनुसार पुष्यमित्र को बैम्बिक कुल का ब्राह्मण माना है तथा पुराण भी यही बात कहते हैं। बोधायन स्रोत सूत्र के अनुसार पुष्यमित्र शुंग काश्यप गोत्रीय ब्राह्मण था। आश्वालयन स्रोत सूत्र के अनुसार शुंग पुरोहित या आचार्य ब्राह्मण थे, ये सर्वमान्य मत है। ठीक है, तो जैसे कि शुंग है वो पुरोहित या आचार्य ब्राह्मण थे, सबसे मान्य मत है। और ये किसका है? आश्वालयन स्रोत सूत्र का। हर्षचरित जो बाणभट्ट द्वारा रचित है, पुष्यमित्र शुंग को अनार्य कहा गया है। अपने कर्मों में बृहद्रथ की हत्या करने के कारण बृहद्रथ की हत्या की थी इसने, किसने करी थी? पुष्यमित्र शुंग ने। तो इसके कारण हर्षचरित रचित जो बाणभट्ट है सॉरी, जो बाणभट्ट रचित हर्षचरित है उसमें कहा गया है कि पुष्यमित्र शुंग है वो अनार्य है। हरिवंश के अनुसार पुष्यमित्र को औद्विज अचानक उत्पन्न होने वाला कहा गया है। हरप्रसाद शास्त्री के अनुसार पुष्यमित्र पारसिक समुदाय से था, ये भी मान्य मत नहीं है। पुष्यमित्र ने पाटलिपुत्र को राजधानी बनाए रखा तथा मौर्यों की प्रशासनिक प्रणाली को ही अपनाए रखा था। ठीक है, अगला आता है पुष्यमित्र शुंग के समय में भारत पर यवन अर्थात यूनानी आक्रमण हुआ। इसका पता निम्नलिखित तीन ग्रंथों से चलता है। गार्गी संहिता जो मौर्योत्तर काल की है, महाभाष्य संहिता जो मौर्योत्तर काल का है, मालविकाग्निमित्रम जो गुप्त काल का है। इनसे पता चलता है कि पुष्यमित्र शुंग के समय में भारत पर यवन या यूनानी आक्रमण हुए थे। पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे। पुष्यमित्र के समय हुए यवन आक्रमणों में से एक यवन आक्रमण को उसके पुत्र वसुमित्र ने सिंधु नदी के तट पर असफल किया था। अब आता है पुष्यमित्र शुंग का साम्राज्य विस्तार। तो पुष्यमित्र के काल में पुष्यमित्र के पुत्र अग्निमित्र ने विदर्भ जो महाराष्ट्र में है के शासक यज्ञसेन मौर्य शासक बृहद्रथ का संबंधी था को पराजित कर विदर्भ के बड़े भूभाग पर अधिकार किया। पुष्यमित्र शुंग की राजधानी पाटलिपुत्र थी। पुष्यमित्र का साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बरार तक तथा पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक फैला हुआ था। बौद्ध ग्रंथों तथा चीनी यात्री वेनसांग के विवरण के अनुसार पुष्यमित्र बौद्धों का विरोधी था। उसने अशोक के द्वारा बनाए गए चौरासी हजार स्तूपों को नष्ट करवाया था। इन बौद्ध ग्रंथों के अनुसार पुष्यमित्र ने एक बौद्ध भिक्षु के सिर के बदले सौ स्वर्ण मुद्राएं देने का आदेश दिया। बौद्ध ग्रंथों का यह वर्णन अतिशयोक्तिपूर्ण है क्योंकि सांची व भरहुत स्तूप जो मध्य प्रदेश में है के एक बड़े स्तूप का निर्माण पुष्यमित्र के काल में हुआ तथा पुष्यमित्र के प्रशासन में अनेक बुद्ध शामिल थे। अतः नहीं कहा जा सकता कि वह ज़्यादा यह ज़्यादा कट्टर था। देखिएगा इंपॉर्टेंट नोट है, मौर्य शुंग तथा कण्व वंश की राजधानी पाटलिपुत्र थी। पुष्यमित्र शुंग के बाद उसका पुत्र अग्निमित्र शासक बना जिसने राजा की उपाधि धारण की थी। ये महत्वपूर्ण बातें हैं। पुष्यमित्र शुंग का शासन तथा उसका साम्राज्य कैसा था, देखिएगा शासन व्यवस्था उसकी कैसी थी। पुष्यमित्र शुंग प्राचीन मौर्य साम्राज्य के मध्यवर्ती भाग को सुरक्षित रख सकने में विजयी रहा था। उसके साम्राज्य में अयोध्या तथा विदिशा भी शामिल थे। अयोध्या के लेख में पुष्यमित्र का उल्लेख मिलता है। विदिशा में उसका पुत्र अग्निमित्र शासन करता था। मालविकाग्निमित्रम के अनुसार विदर्भ का राज्य पुष्यमित्र के अधीन था। दिव्यावदान व तारानाथ के विवरण के अनुसार जालंधर तथा साकल अर्थात सियालकोट पर पुष्यमित्र का अधिकार था।
इस प्रकार पुष्यमित्र का साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बरार तथा पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक विस्तृत था। पाटलिपुत्र शुंग राज साम्राज्य की राजधानी थी। पुष्यमित्र शुंग की शासन व्यवस्था देखिएगा। पुष्यमित्र शुंग की शासन व्यवस्था के बारे में सही जानकारी प्राप्त नहीं होती है। अनुमान लगाया जाता है कि पुष्यमित्र ने मौर्यों की साम्राज्य व्यवस्था को ही अपनाया था। साम्राज्य के विभिन्न भागों में राजकुमार अथवा राजकुल के संबंधित व्यक्तियों को राज्यपाल नियुक्त करने की परंपरा चलती रही। पुष्यमित्र ने अपने पुत्रों को साम्राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में सह शासक नियुक्त कर रखा था। मालविकाग्निमित्रम से पता चलता है कि पुष्यमित्र का पुत्र अग्निमित्र विदिशा का उपराजा था। अयोध्या लेख के अनुसार धनदेव कौशल का राज्यपाल था। वसुमित्र के उदाहरण से स्पष्ट है कि राजकुमार सेना का संचालन करते थे। मालविकाग्निमित्रम में अमात्य-परिषद् तथा महा महाभाष्य में सभा का उल्लेख हुआ है। यह मौर्यकालीन मंत्री परिषद थी। इससे स्पष्ट है कि शासन में सहायता प्रदान करने के लिए मंत्री परिषद भी होती थी। मनुस्मृति से शुंगकाल के सुविकसित न्याय तथा स्थानीय प्रशासन की भी जानकारी मिलती है। ग्राम प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होते थे। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने पुष्यमित्र शुंग कौन था, उसकी शासन व्यवस्था कैसी थी, उसका साम्राज्य विस्तार कहाँ से कहाँ तक था, इन सब बातों के बारे में पढ़ा। यदि कोई गलती हो गई हो, आपको यदि हमारे वीडियो में कोई त्रुटि लगे तो आप हमें सब आप हमें सुझाव दे सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और इतिहास विषय से संबंधित आपको एग्ज़ाम में बहुत ही सहयोग मिलेगा इन वीडियोज़ से। तो हम यहाँ पर एग्ज़ाम को लेकर ही जैसे first grade, second grade, third grade, NET, इन सबको ध्यान में रखते हुए हम ये नोट्स बना रहे हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।